हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग सब अच्छे से होंगे। MRAC technician में फिर से एक नए वीडियो के साथ अफजल आलम के साथ आप देख रहे हैं। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आज जो हम बताया था कि Cooling tower में क्या क्या लगे हुए होते हैं और Cooling tower कैसे काम करता है, फिर कंडेंसर का साइकिल में बताया था। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उसको देख लीजिएगा, इसमें डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूंगा। लेकिन आज का हमारा टॉपिक है Refrigeration cycle. Air conditioning में चार मुख्य पार्ट्स होते हैं, compressor, condenser, expansion valve, evaporator. ठीक है, तो अभी जो हमारा कंप्रेसर से कंडेंसर के बीच का जो लाइन होता है, कंप्रेसर के बाद जो निकलता है लाइन, उसको डिस्चार्ज लाइन बोला जाता है। ठीक है, और उसमें high pressure, high temperature, more super heated vapour होता है। अब आ गया आपका कंडेंसर। कंडेंसर के बाद जो लाइन निकलता है वो लिक्विड लाइन होता है। ये आप देख रहे होंगे लिक्विड लाइन, इसमें हाई प्रेशर, हाई टेम्परेचर सब कुछ लिक्विड होता है। कंडेंसर के बाद वो सीधे एक्सपेंशन वाल्व में जाता है लिक्विड लाइन, और एक्सपेंशन वाल्व के बाद जो है सीधे एवापोरेटर में आता है। यहीं से अपना जो डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो जाता है, छोटा छोटा डिवाइडेड करके कॉइल को, और एवापोरेटर में राउंडिंग हो जाता है, एवापोरेटर कॉइल बन जाता है। अब उसके बाद एवापोरेटर के बाद जो है एक लाइन निकलता है जिसको सक्शन लाइन बोलते हैं। ये देखिए आप, SL suction line. ये जो सक्शन लाइन है ये कंप्रेसर में जाता है, एवापोरेटर टू कंप्रेसर के बीच में। तो कंप्रेसर का मुख्य तीन काम है, सक करना, कंप्रेस करना और डिस्चार्ज करना। तो ये कंप्रेसर जो हमारा है, ये Air conditioning का समझे तो हार्ट इसको बोला जाता है, दिल है ये। ये कंप्रेसर सक करता है, इधर से एवापोरेटर से रेफ्रिजरेंट को सक करता है, फिर इसको अपने दबाता है, कंप्रेस करता है, then after discharge करता है। ठीक है, इसको अपना बहुत सारे नाम से जाना जाता है, डिस्चार्ज लाइन, डिस्चार्ज प्रेशर, ठीक है, हेड प्रेशर, डिलीवरी लाइन, ये नाम से भी जाना जाता है। जैसे इसको back pressure, low pressure, ठीक है, सक्शन प्रेशर, सक्शन लाइन, इस लाइन से भी आपको इस तरह से आपको जाना जाता है। तो अभी आपने ये Refrigeration cycle का पूरा प्रोसीजर देख लिया, कौन सा लाइन कैसे है, कौन सा लाइन को क्या बोलेंगे। इसका एक फुल वीडियो मैं प्रैक्टिकली डायरेक्ट यूनिट के पास जा करके दिखाया हूँ, आप उसको भी देखिएगा, लिंक इसमें हम डाल देंगे। लेकिन अभी थ्योरी में आप जान लीजिए कौन कौन सा लाइन क्या है। अभी अगर इसमें रेफ्रिजरेंट अगर रहेगा, R22 refrigerant का हम स्टेटस बताएंगे कि कौन सा रेफ्रिजरेंट का कितना प्रेशर रहेगा, कैसे। तो देखिए हमने यहाँ पर एक मेंशन किया हुआ है, यहाँ पे R22 का मोनोक्लोरोडाइफ्लोरोमीथेन, R22 refrigerant का ये नेम है मोनोक्लोरोडाइफ्लोरोमीथेन। सक्शन प्रेशर या बैक प्रेशर, इसको दो नाम से जाना जाता है, सक्शन प्रेशर या back pressure. Air cooled unit में और वाटर कूल्ड यूनिट में दोनों में प्रेशर डिफरेंस होता है। आपको मैं बताते चलूं कि अगर आपसे कोई भी क्लाइंट इंटरव्यू ले रहा है या आप किसी तरह से जॉब के लिए जा रहे हैं या खुद वर्क कर रहे हैं तो आपको डिफरेंस प्रेशर आपको मिलेंगे। एयर कूल्ड यूनिट में डिफरेंस मिलेगा, वाटर कूल्ड यूनिट में डिफरेंस प्रेशर मिलेगा। एयर कूल्ड यूनिट में सक्शन प्रेशर जो है 70 to 80 PSI, जैसे यहाँ पर देखिए ये प्रेशर जो आएगा एयर कूल्ड में 70 to 80 PSI में आप चेक करेंगे, ये 5-10 कम बेसी होते रहेगा, ठीक है। और दूसरा वाटर कूल्ड है 50 to 70 PSI, आप देख पा रहे होंगे वाटर कूल्ड में मैंने मेंशन किया है सक्शन प्रेशर को 50 to 70, ये R22 का प्रेशर है, मतलब ये वाटर कूल्ड में 50 to 70 PSI, ठीक है। ये हमारा वाटर कूल्ड का हो गया। अब इसका डिस्चार्ज प्रेशर हम देखते हैं। डिस्चार्ज प्रेशर अगर आप चेक करेंगे R22 का, इसको डिस्चार्ज प्रेशर भी बोलते हैं, हाई प्रेशर भी बोलते हैं, ठीक है। अभी इसका एयर कूल्ड यूनिट में 250 PSI से आपको 300 PSIG तक मिलेगा, 250 to 300 PSIG आपको डिस्चार्ज प्रेशर मिलेगा। और वाटर कूल्ड में सेम इसका आप देखिए, एयर कूल्ड में ये प्रेशर रहेगा, लेकिन वाटर कूल्ड अगर यूनिट है, वाटर कूल्ड मतलब वाटर कूल्ड कंडेंसर जो Cooling tower लगा रहता है, वाटर कूल्ड कंडेंसर को ही वाटर कूल्ड चिलर में कहा जाता है। तो वाटर कूल्ड चिलर में आपको जो है 170 PSI to 220 PSIG आपको इसमें आपको प्रेशर देखने को मिलेगा। ये चीज आपको डिफरेंस मिलेगा, एयर कूल्ड का अलग आएगा और वाटर कूल्ड का अलग रीडिंग आएगा। तो आप कभी भी चेक करें तो ये प्रेशर आपको स्टैंडर्ड ये प्रेशर है। अब इसमें 5-10 PSIG ऊपर नीचे रहेगा तो उससे कोई घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन नॉर्मली इस तरह से फंक्शन काम करता है। R22 का यहाँ पर इस तरह से स्टेटस रहेगा। बाकी आपको high pressure, high temperature, more super heated vapour रहता है, और यहाँ पर low pressure, low temperature, super heat vapour रहता है। बाकी लिक्विड लाइन में ये high pressure, high temperature, more super heat vapour को कंडेंसर जो है अपना वाटर कूल्ड कंडेंसर है तो वाटर के जरिए, एयर कूल्ड कंडेंसर है तो एयर के जरिए ये वेपर को लिक्विड में बदल देता है। जो यहाँ पर सब कूल्ड लिक्विड हो गया। सब कूल्ड लिक्विड मतलब ठंडा नहीं रहेगा, ये थोड़ा हीट ही रहेगा। सब कूल्ड लिक्विड के नाम से जाना जाता है, लेकिन ये थोड़ा हीट ही रहेगा। ये देखिए अब R22 का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, आखिर गैस कितना बॉईल करता है, बॉइलिंग पॉइंट ये भी जान लीजिए, इंपॉर्टेंट चीज़ है, -41.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये इसका बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है। फ्रीजिंग पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट ये आपका -256 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये फ्रीजिंग पॉइंट है, ये बॉइलिंग पॉइंट है। मतलब माइनस में अगर टेम्परेचर रहता है फ़ारेनहाइट में तो भी गैस को बॉयल कर जाता है। तो हमारा जो ये यहाँ पर Evaporator है, यहाँ पे गैस बॉयल होता है। ये रेफ्रिजरेंट जो आता है ना, तो यहाँ पर मुश्किल से 5 डिग्री सेंटीग्रेड 8 डिग्री सेंटीग्रेड जो भी रेफ्रिजरेंट रहेगा, तो यहाँ पर जो हमारा रूम का टेम्परेचर है या पानी का जो टेम्परेचर है, Evaporator का में चीलर है, अगर चीलर है तो 7 डिग्री 10 डिग्री 12 डिग्री आ रहा है अपना पानी, तो रेफ्रिजरेंट के कांटेक्ट में आता है। अगर यहाँ पर मान लीजिए स्प्लिट एसी है तो उसका रूम का टेम्परेचर ऑब्जर्व करता है, तो रूम का टेम्परेचर कितना रहता है, मान लीजिए 25 डिग्री सेंटीग्रेड या 30 डिग्री सेंटीग्रेड। तो रेफ्रिजरेंट को बॉयल होने के लिए जो गैस है, क्योंकि ये हमारा कंप्रेसर वेपर Refrigeration system है, तो ये वेपर सक करता है, और तो हमारा रेफ्रिजरेंट जो है बॉयल होने के लिए कितना चाहिए, -41.4 डिग्री फ़ारेनहाइट में बॉयल कर जाता है। तो हमारे पास तो रूम का टेम्परेचर मिल रहा है 25 डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये तो इजीली बॉयल हो जाएगा। इजीली बॉयल होकर के वेपर में बन जाता है और वेपर कंप्रेसर सक कर लेता है उस चीज़ को। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा वो आपको सबसे पहले पहुंच जाएगा। और मैं डेली एक एक टॉपिक पे मैं वीडियो बनाता हूं, बहुत सारे टॉपिक पे वीडियो बना चुका हूं। और आपका नेक्स्ट जो मेरा टॉपिक है रेफ्रिजरेंट को लेकर के, रेफ्रिजरेंट किस तरह का होना चाहिए Air conditioning में, और कौन सा रेफ्रिजरेंट को ज़्यादा यूज़ किया जाता है, कौन सा सेफ रेफ्रिजरेंट है और कौन टॉक्सिक है, नॉन टॉक्सिक है, तो उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा मैं। तो फिलहाल आज का Refrigeration cycle का था, अभी आप लोग इस चीज़ को देखिए, फिर नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए, जल्द ही नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा।